Hello friends, welcome to my YouTube channel Therapeutic Nutrition. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे अनाज के बारे में जो कि ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर है। डायबिटीज़ को मात देने के लिए चरक ऋषि ने कुछ आहार की पहचान की थी। उस दौर में दवा के तौर पर इन्हीं खाद्य पदार्थों का सेवन कर डायबिटीज़ पर नियंत्रण रखा जाता था। जौ इन्हीं खाद्य पदार्थों में से एक है। यह ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। इसे Barley के नाम से भी जाना जाता है। जौ का आटा डायबिटीज़ पेशेंट के लिए किसी रामबाण औषधि से कम नहीं है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होने के कारण यह ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखता है, इसलिए इसे दवा के रूप में माना गया है। जौ एक प्रकार का अनाज है। इसकी खेती प्राचीन काल से होती आ रही है और इसका उपयोग प्राचीन काल से ही धार्मिक संस्कारों में होता आ रहा है। यह बहुत ही फायदेमंद होती है, लेकिन लोग इसका भोजन में उतना अधिक इस्तेमाल नहीं करते। जौ का आटा बहुत फायदेमंद होता है। इससे वजन घटाने में मदद मिलती है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से हार्ट हेल्दी रहता है। साथ ही यह डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में भी फायदेमंद है। Barley का आटा बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसमें protein, fibres, vitamin B, zinc और आयरन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें बहुत कम कैलोरीज होती है और फाइबर्स भरपूर मात्रा में होते हैं। अगर आपकी ब्लड शुगर हमेशा बढ़ी हुई रहती है तो आपको खाने में जौ का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। अन्य सभी अनाजों के बीच जौ की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें फाइबर्स बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं, जो लगभग 17% है। इसमें विशेष रूप से घुलनशील बीटा ग्लूकन फाइबर्स उच्च मात्रा में होते हैं। यह एक विशेष प्रकार का फाइबर है जो ब्लड शुगर लेवल को कम करने में मदद करता है और इसका उपयोग करने से हार्ट डिसीज को भी रोका जा सकता है। जौ का आटा और दलिया दोनों ही वज़न घटाने में बहुत ही फायदेमंद है। जौ में फाइबर्स भरपूर मात्रा में होते हैं और कैलोरीज बहुत कम होती है। इसे खाने से पेट जल्दी भरता है और लंबे समय तक भूख नहीं लगती। यह पाचन तंत्र में बल्किंग एजेंट के रूप में कार्य करता है, जिससे व्यक्ति को लंबे समय तक पेट भरा हुआ महसूस होता है। इसका सेवन करने से कैलोरी इंटेक कम हो जाती है, जिससे वजन घटाने में मदद मिलती है। जौ दो तरह की होती है, एक छिलके वाली और एक बिना छिलके वाली, जिसे कि मोती जौ के नाम से भी जाना जाता है। दोनों ही ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। छिलके वाली जौ में फाइबर्स की मात्रा ज़्यादा होती है और इससे बनी हुई चपाती थोड़ी कड़क बनती है, इसलिए आप बिना छिलके वाली जौ का उपयोग भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्वों के बारे में। जौ में प्रति 100 ग्राम 354 kilo calories, 12.5 gram protein, 2.3 gram fats, 73.5 gram carbohydrate और 17.3 ग्राम फाइबर्स होते हैं। इसके अलावा इसमें calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, manganese, selenium और फॉलिक एसिड भी होते हैं।
इसके अलावा इसमें vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B six, B twelve, vitamin C, vitamin E और जिंक भी होता है। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए जौ बहुत ही फ़ायदेमंद है। जौ और इसका एक्सट्रैक्ट ऑक्सीजन के फ्री रेडिकल्स को ख़त्म कर सकता है और डायबिटीज़ के इलाज में मदद कर सकता है। इसका dietary fibre fasting blood sugar को कम करने में मदद करता है। साथ ही इसमें मौजूद फ्लेवोनॉइड्स खाना खाने के बाद के ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में भी मदद करते हैं। किसी भी भोजन के जीआई इंडेक्स से यह पता चलता है कि कोई विशेष भोजन ब्लड शुगर लेवल को कितना प्रभावित कर सकता है। जिस भोजन का जीआई इंडेक्स जितना कम होगा, वह ब्लड शुगर को उतना ही कम प्रभावित करता है। अगर किसी भोजन का जीआई इंडेक्स 85 है तो यह ब्लड शुगर को बहुत तेज़ी से बढ़ाएगा। और अगर किसी भोजन का जीआई इंडेक्स 40 है तो यह ब्लड शुगर को बहुत कम प्रभावित करेगा। डायबिटीज़ की कंडीशन में 55 से कम जीआई इंडेक्स वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। छिलके वाली जौ का जीआई इंडेक्स 20 से 25 होता है और पकाने के बाद भी इसमें कोई बदलाव नहीं होता, जबकि बिना छिलके वाले जौ का जीआई इंडेक्स 22 से 29 है। मोती जौ को एक घंटे तक उबालने के बाद इसका जीआई इंडेक्स थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्योंकि इसमें कुछ फाइबर्स नष्ट हो जाते हैं। डायबिटीज़ के कारण और भी कई बीमारियाँ शरीर में घर करने लगती है, जैसे हृदय रोग, डायबिटिक रेटिनोपैथी, किसी घाव का लंबे समय तक ठीक ना होना, ऐसी ही कई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इस बीमारी में ब्लड शुगर को नियंत्रित करना सबसे बड़ी चुनौती होती है। हालाँकि सही खान-पान और नियमित एक्सरसाइज से ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखा जा सकता है। यह ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। अन्य अनाजों की तुलना में इसमें चिपचिपे घुलनशील फाइबर्स भरपूर मात्रा में होते हैं, जो कि ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में बहुत ही कारगर है। जौ का सेवन करने से यह इंटेस्टाइन में मौजूद भोजन को चिपचिपा बना देता है, जिसकी वजह से यह भोजन में मौजूद कोलेस्ट्रॉल और फैट्स को बाइंड कर लेता है और इसके एब्जॉर्प्शन की दर कम होने लगती है। इसका सेवन करने से टोटल कोलेस्ट्रॉल और बैड कोलेस्ट्रॉल कम होने लगता है, साथ ही गुड कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ने लगता है। यह पेट और आंतों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। जौ में मौजूद फाइबर्स कब्ज को रोकने और पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। यह अल्सरेटिव कोलाइटिस, पैंक्रियाटाइटिस और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की अन्य समस्याओं को ठीक करने में मददगार हो सकता है। यह पेट में मौजूद हेल्दी बैक्टीरिया की ग्रोथ को स्टिमुलेट करते हैं। अल्सरेटिव कोलाइटिस की कंडीशन में मोती जौ का सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है। इसमें मौजूद सेलेनियम से पेट के अल्सर्स पर सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। यह हार्ट पेशेंट के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है।
इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स हार्ट डिसीज में काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। यह रक्त के गाढ़ेपन को कम करते हैं और ब्लड फ्लो को बेहतर बनाने का काम करते हैं, जिससे थ्रोम्बोसिस, वेरिकोज वेन और हार्ट डिसीज होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। इसमें मौजूद विभिन्न पोषक तत्व हार्ट को हेल्दी बनाए रखने में मदद करते हैं। इसमें मौजूद पोटेशियम, फॉलिक एसिड, आयरन और विटामिन बी सिक्स कोलेस्ट्रॉल को कम करने के साथ हार्ट संबंधी कार्यों में सहायता करते हैं। इसमें मौजूद विटामिन बी सिक्स और फॉलिक एसिड होमोसिस्टीन नामक कंपाउंड को कम करने में मदद करते हैं। होमोसिस्टीन बढ़ने से हार्ट डिसीज होने का खतरा बढ़ जाता है। इसमें सोडियम की मात्रा कम होती है और पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से यह ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में भी मदद करता है। इसमें मौजूद फाइबर्स ब्लड प्रेशर को मैनेज करने और कोलेस्ट्रॉल लेवल को नियंत्रित करने में मदद करते हैं, जिससे हार्ट डिसीज होने का खतरा कम हो जाता है। इसमें मौजूद beta glucan fibres bile acid से जुड़कर उन्हें शरीर से निकालकर खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं। यह हड्डियों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें मौजूद फॉस्फोरस, कैल्शियम, कॉपर, मैग्नीशियम और जिंक हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। इसमें पाया जाने वाला जिंक बोन मिनरलाइजेशन और हड्डियों के विकास में मदद करता है। साथ ही कैल्शियम, कॉपर, मैग्नीशियम और फॉस्फोरस हड्डियों को स्वस्थ रखते हैं और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। यह कैंसर जैसी कंडीशंस को रोकने में भी मददगार है। जौ में सेलेनियम होता है। 2012 के एक अध्ययन के अनुसार डाइट में सेलेनियम लेने से सूजन को रोकने में मदद मिल सकती है। नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट के अनुसार कुछ प्रकार की पुरानी सूजन जैसे कि क्रोन डिसीज में कैंसर का खतरा अधिक होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि लगातार सूजन कभी-कभी डीएनए परिवर्तनों को ट्रिगर करती है, जिससे कोशिकाएं अनियंत्रित रूप से विभाजित हो जाती है। सेलेनियम एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है, जो फ्री रेडिकल से होने वाले डैमेज से कोशिकाओं की रक्षा करता है। इस प्रकार के डैमेज से कैंसर का खतरा बढ़ सकता है। अब हम जानते हैं इसका सेवन किस तरह से किया जा सकता है। जौ को पीसकर इसका आटा बनाकर इसकी रोटी बनाकर खाई जा सकती है, या फिर इसे दलिया के रूप में या फिर उपमा के रूप में भी खाया जा सकता है। इसे सत्तू के रूप में भी नियमित रूप से सेवन कर सकते हैं। यह आपका पाचन तंत्र भी मजबूत रखेगा और साथ ही वजन को भी नियंत्रित रखेगा। डायबिटीज़ के मरीज जौ के जैसे अन्य लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स आहार को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, जिससे उनका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा और इसके साथ ही नियमित एक्सरसाइज और तनाव मुक्त जीवन शैली अपनाकर ये एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आपको आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.